सोलह का, तो उसके बनस्पत यहाँ थोड़ा सा और बच्चे कंफर्ट फील कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ अठारह हज़ार समथिंग पोस्ट का वैकेंसी निकला था, लेकिन बाद में चार हज़ार को कट कर दिया गया था, तो ओवरऑल चौदह हज़ार था।
हम्म।
लेकिन उस बार के बनस्पत यहाँ लगभग दुगुना सीट है और लगभग जो ओवरऑल अपीयर स्टूडेंट भी हो रहे हैं तो उस बार से कम हो रहे हैं, इसलिए उस बार के बनस्पत भी कट ऑफ कम जाने की संभावना है।
हम्म। अच्छा।
इसलिए किसी स्टूडेंट का बावन आ रहा है, तिरपन आ रहा है, चौवन आ रहा है, अगर वो कैटेगरी में है तो वो भी बच्चे होप कर सकते हैं। पचपन प्लस वाले पचपन नंबर जो ला रहे हैं बच्चे, अगर थोड़ा सा क्वेश्चन का लेवल वहाँ ज़्यादा रहा होगा तो आफ्टर नॉर्मलाइजेशन वो दौर में आ जाएंगे। तो इसलिए जिन बच्चों का भी पचपन से जैसे जैसे ऊपर जा रहा है मार्क्स, उतना ही ज़्यादा कन्फर्म कन्फर्म रह सकते हैं कि मेरा रिजल्ट होगा ही होगा।
हम्म।
वैसे पचपन प्लस वाले अपने को सेफ मान करके चल सकते हैं, आफ्टर नॉर्मलाइजेशन हम दौर में आ जाएंगे।
अच्छा, ये अभी तो आंसर की जारी हुआ है, अब इसके आगे का प्रोसेस क्या होगा, रिजल्ट कब तक हम देखने को मिल सकता है हमें?
अब देखिए, नियम तो यही होता है जैसा कि पिछला हम देखते आ रहे हैं कि जैसे अभी आंसर सीट आंसर जारी किया है, क्वेश्चन फिर रेज करने का समय दिया जाएगा, ऑब्जेक्शन रेज करने का, इसके बाद 20 से 30 दिन के अंदर मेरे ख्याल से इसका पहला चरण का रिजल्ट आ जाना चाहिए और उसके एक महीने के बाद में आपका आ, फिर हो सकता है कि सी बी टी टू का एग्ज़ाम का डेट दे दे, जनरली यही होता है।
हाँ। अच्छा। हम्म।
लेकिन अब स्टूडेंट को यहाँ ये कन्फ्यूजन है कि इस बीच में सर ग्रुप डी का अगर हमारा एग्ज़ाम होते रहेगा तो क्या सी बी टी टू संभव है?
हम्म। हम्म।
तो वैसे स्टूडेंट को हम ये बताना चाहेंगे, थोड़ा सा हम ग्रुप डी का भी इसमें ले लेते हैं एक लाइन कि ग्रुप डी में स्टूडेंट को अभी ये मन में चल रहा है, या सीधा सा समझिए कि ग्रुप डी में जो कंडक्टिंग एजेंसी है, इस बार है कि N S E I T का एग्ज़ाम लेने की प्रबल संभावना है।
हम्म, हम्म, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हालांकि आधिकारिक तौर पे रेलवे इसकी सूचना नहीं दी है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एक्टिविटी होता है तभी लोग अनुमान भी लगाते हैं।
हम्म, नहीं दिया।
अगर N S E I T exam conduct की तो ये मान करके चलिए कि 20 सितंबर तक में आपका एग्ज़ाम ग्रुप डी का स्टार्ट हो सकता है।
अच्छा।
लेकिन अगर T C S exam conduct करती है तो सितंबर अक्टूबर कंप्लीट एस एस सी वालों के लिए बुक है, उस परिस्थिति में उसके बाद ही एग्जाम जाने की संभावना है।
हम्म। अच्छा।
लेकिन हमको लगता है कि N S E I T exam लेगी और 20 सितंबर से ग्रुप डी का एग्जाम हो सकता है और ग्रुप डी का एग्जाम लंबा चलना है, दो से तीन महीने, तीन महीना कम से कम चलेगा। लेकिन चूंकि इसमें सात लाख स्टूडेंट का ही दूसरे चरण का एग्जाम लिया जाना है तो तीन से चार दिन काफ़ी है इसका सी बी टी टू का एग्जाम देने लेने के लिए।
सी बी टी तो। हम्म।
तो ऐसी परिस्थिति में ग्रुप डी के बीच में भी संभव है कि एक सप्ताह का गैप करके बीच में सी बी टी टू।